हेलो दोस्तो आज किस पीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ या आपको इन दोनों मल्टिमीटर में से कौन सा मल्टिमीटर खरीदना चाहिए दोस्तो मैं आपको ऐसे ही नहीं बता दूँगा ये बड़ा ओला मल्टिमीटर ले लो या फिर छोटा ओला दोस्तों सबसे पहले हम इन दोनों के वीच काम पेरिजन करेंगे कि भाई इन दोनों में सबसे अच्छा क्वाल्टी किसका है उसके बाद दोस्तों इन दोनों का पॉफॉमेंस कैसा है उसके बाद दोस्तों हम इन दोनों में टेस्ट करेंगे कि इन दोनों का जो एड़ांटे इसमें हम दोस्तो एक्सपरिमेंट करेंगे और दोस्तो फीचर के बारे में भी बात करेंगे तो दोस्तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले हम इन दोनों की outlook के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले मैं इस छोटे वाले की outlook की बात करता हूँ तो दोस्तो ये काफी handly है और दोस्तो इसमें बता दू आपको मैं तो भी थोड़ा अच्छा है इसका और दोस्तों देख सकते इसका जो उपर जैसे मुबाइल में जिस तरह आप कभर लगाते हैं उस तरह इस पर कभर है और दोस्तों इसमें एस्टेंड दिया है और इसमें नहीं दिया है यह दोस्तों हमारा पहला फीचर हो गया इसमें और द पहले दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों देखें इसमें ऊपर के सब्सक्राइब दिया है अब दोस्तों यहां पीस में और फीचर दिया है दूस्तों जब कि आप continuity test करते यानि कि दोस्तों जैसे यह वायर दो मैं अभी प्रॉग लगा लेता हूं तो प्रॉग का भी मैं आपको बात कर लो तो दोस्तों इसमें प्रॉग लगाने के लिए चार सेक्षन दिया है एक कॉमन दिया है एक डिया वोल्टेज एंड दोस्तों ओम में अगर आ दिखा देता हो दोस्तो तो इसमें अमच्फों दिखाता हूं तो दिखाता हूं यहां कॉमन दिया है इसके बीच TVs में आपको बताया था कि यह LED वाला तो आपको जैसे मैं continuity test करता हूँ तो जो LED है जो इसमें दिया हुआ है दोस्तो इसमें LED दिया है और दोस्तो यह यलो वाला जो है इसमें LED नहीं दिया है तो पहले मैं क्या करता हूँ कि इन दोनों का जो प्रोग है वो अच्छे से लगा लेता हूँ उसके बाद द बैटरी का साइटनीबव दिया है इसका बैटरी जो अभी थोड़ा लो है मैंने रफाचे नहीं किया था उसलिए तो अबidden इसके मैं चेक करूं दोनों का दोनों का दस्ता करेंगे हम तो पहले मैं इसका चेक करूं तो दोस्तों जेक सकते हैं ये आवाज कर विक्व्हा perhaps औ आपको दीखने रहाँ क्योंकि lighting जो सेटब पर ज्यादा है तो इसमें एक्सट्रा फिचर यह है कि इसमें जो continuity तो बचता ही है बजर का साउंड आता ही है और दोस्तों इसमें एक्सट्रा जो है एलेडीव करता है और दोस्तों इसका कंटिविटी हम लगा देते हैं यहां नी वैलू दिया है रजिस्टेंस को चेक करने का जो कि दोस्तों इसमें जो है हमारा यह वला तो इसमें 12345 दिया है मात दोस्तों फाइफ ही दिया इसमें रजिस्टेंस का वैलू चेक करने का और इसमें जो है दोस्तों 7 दिया गया है और इसमें जो डीसी का जो हमारा सेक्षन है यानी दिखसक्ट है दिख सकते का साइन में आपको दिखाता हूं दिख सकते हैं वéléज के डाओर दिया है तो इसमें दिया है टो इकंधिमे वन टो ठी फॉर फईफ इसमें आद ये जो है मरा इसे फिर सफाइफ यानी एसी के लिए और दोस्तों इसमें जो है एंपियर दिया हुआ है जो दोस्तों इसमें तीन दिया हुआ है तो दोस्तों इसका भी एंपियर जो है वह एक ही है एंपियर का तो एंपियर का पतलब दोस्तों ज्यादा है पर दोस्तों एक एंपियर का एक्ष्टा इसमें है इसमें 25 दिए गया है पर दोस्तों इसमें 10 तक दिए गया है और इसमें 20 अम्रा तक है अब मिल्टिमिंटर में इसमें दोस्तों एक एफ करके section दिया घ्र्र बताईये कि यह एक्ता सुझन में करने। उक्मेंट करने वाले किसी 5 लकी चले जाते हैं भूल जाते हैं तो क्या होता कि मुल्टिमीजार ऐसे चालो ही रहा जाता है मतब और अफ नहीं होता है तो दोस्तों इन दोनों में किसी एक में ऐसा सिस्टम है जैसे हम आन करके छोड़ देंगे ना तो यह अपने आप आफ हो जाएगा यानि हम मेनुवल नहीं अपने आफ आफ हो जाएगा तो दोस्तो एस्पीड जो मैं बढ़ा दिया हूँ कि दोस्तो बहुत टाइम लगता है लगा चार मिट पांच मिनट के बाद इन दोनों में कोई एक आफ होता है तो अब देखते हैं कि इन दोनों मे और मैं इसके रोटरी को घुमा कर भी दिखाता हूं तो दोस्तो देख सकते हैं और दोस्तो यह जो है इसको मैं आफ किया तब जाके दोस्तो आफ होगा और यह आफ होता भी नहीं इसको अपने आफ ही आफ करना पड़ता और दोस्तो देखिए मैं इसको आफ किया फिर दोस और उसमें बैटरी लगा दिए कि यह आप बार-बार खोलना नहीं चाहते बोडि को तो आप आसे यह हो गया दोस्तों इसे को इन दोनों में आपको मैं बताओंगा ट्रक्रमें इसमें और में ना दोस्तों में आपको उनीटी का है दोस्तों यह दिक सकते हैं DT 9205 A और यह जो छोटाओंड़ में ब्र最 magic की च्व श्रों में county तो इन दोनों में आपको मैं दिखाता हूं तो दोस्तो यह जो बड़ा वबाला है इसमें एक और सिस्टम दिआ गया है यह होता है दोस्तों फ्यूज का तो जोसे आप एक्सिटी यहि לתते यह शी करते है जो रोटरी होता है दोस्तों यह रोटरी बहुत ही धीला होता है यानि कि थोड़ा डी क्वाल्टी का यानि थोड़ा लोकल क्वाल्टी का होता है तो जल्दी रोटरी खराब हो जाता है और यह छोटा वाला का रोटरी जो है जल्दी खराब होने के कारण रीडिंग जो आच् आप एक एक रीडिंग को करके उसके बाद करें एक बार तीजी में घुमा कर एक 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 स्विच करके करें और बड़ा वाला में भी वही करें आप तो इसका आपका रोटरी ज्ञादा समय तक चलेगा अब दूस्तों हम बात करेंगे इसकी प्रॉग का तो दूस्तों दो्स्तोब लगाने के वक्तव कहा होता है कि क्या होता है कि दोस्तोफ कभी-ख्राब दोस्तो यह थो रश्ट के कारन तम क्या करें दोस्त भाल बारी बार प्राओ को लगाते में इह खाल हिं लगाते चाहिए आ依ा पर रॉप लगा कर नहीं अब दोनों में जो है अलग अलग खासियत है मैंने आपको सभी बता दिये अब कौन सा खरीना चाहिए छोटा ओला या फिर बड़ा ओला तो छोटा ओला है इससे आप ठीक था काम कर सकते जैसे कि बैट्री का टेस्टिंग हो गया लेबल लेडी रिपेरिंग हो ला और यह बड़ा ओला यह पुरोफेस्ञनल के लिए या यानि के बतलब हम इसा यूज करते हैं जैसे के लिए यह बताइटD specifically में जोटे आंव एलेडी वेगरा मैंने बोला सकी घर पर रिपेरिंग वेगरा करते हैं कुछ कोई खराब चीज हो गया या फिर किसी बैटरी का लेबल करना हो यह सब आप कर सकते हैं और जो यह मैंने इसमें छोटा वला स्विच एड किया है तो इसका क्या फीचर आप जाना चाहते हैं तो य यह बड़े वाले मर्टीबिटर के बारे में और सारा डीटेस जाना चाहते हैं तो यह लेफ्ट वाला वीडियो देखें ठाइक फूर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में